इश्वर ने महिला के सरीर में कई सारी संरचनाय बनाई हैं जो पूर्सों में नहीं होता और उसी में से एक है महिलाओं को होने वाला महामारी यानि पीरियर्ड्स तो चलिये इस वीडियो में हम जानते हैं कि एक लर्की को मंथली साइकल्स, periods यानि महामारी क्यों होती है और periods के दारान अधिकतर महिलाओं को पेट में दर्द क्यों होता है और अगर किसी लर्की को पेट में असहनी ये दर्द होता है तो इससे कैसे बचा जाए जब एक लर्की के शरीर का विकास हो रहा होता है वैसी अवस्था में लर्की के शरीर में कई सारी हर्मोनल चेंजिस हो रहे होते हैं और ऐसे ही एक बदलाव है लर्की के शरीर में periods का आना periods का आना लर्की की life का काफी एहम हिस्सा है usually एक लर्की को 12-15 वर्ष की उम्र में periods स्टार्ट हो जाता है जिसे puberty period कहते हैं और usually 45-50 वर्ष की उम्र में period का आना बंध हो जाते हैं जिसे menu pause कहते हैं अब जान लेते हैं कि ये periods आते क्यूं हैं तो periods का सिधा संबंध गरवाशय य ठीकनेस बढ़ने लगती है ये परत बच्चे को पोशन देने के लिए बेहत जरूरी होता है लेकिन जब तक एक महिला गर्वधारन नहीं करती तब तक उसे गरवाशय में इस परत की कोई जरूरत नहीं होती है इसलिए हर महिने ये परत खून के रूप में यौनी से बाहर निकल जाती है और इसी को मासिक धर्म या फिर पिरियर्ड्स कहा जाता है और इस दोरान ज्यादा तर लर्कियों को पेट के निचले हिस्से में दर्द या अकरन महसूस होती है क्योंकि इस समय गर्वा से खून को बाहर निकालने के लिए सिकूरता है जिसकी वज़से ये द दर्द होता है तो पिरियर्ड्स के दोरान होने वाला पेट का दर्द बिल्कुल समानने सी बात है लेकिन अगर किसी महिला को या लरकी को पिरियर्ड्स के दोरान काफी तेज और अहसहनिये दर्द होता है तो अब हम जान लेते हैं कि इस दर्द से कैसे बचा जाए अगर आ पूरी तरीके से बंद कर दें, इससे आपको काफी लाब मिलेगा, साथ ही डेली अपने खाने में आइरन, फॉली के सीड रीच फूड खाएं, फ्रूट्स और सलाद का सेवन जरूर करें, पिरियेड्स के दौरान पेट के निचले हिस्से में काफी तेज दर्द होने पर आप एक गलास गर्म पानी में दो चूटकी हल्दी पाउडर मिला कर उसमें एक टीए स्पून हनी मिलाएं, उसे अच्छी तरीके से शेक करके धीरे धीरे सिप लगा कर पिएं, इससे आपको काफी आराम मिलेगा और काफी इफेक्टिव रिजल्ट मिलेगा, अगर पिरियेड्स को लेकर या फिर किसी और हिल्थ इसूस को लेकर आपके मन में कोई सवाल हैं, तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं, अगर आज की हमारी ये जानकारी आपको अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें, ताकि उन्ह ज्यानवर्धक आने वाला हर वीडियो आपको मिल सके